नमस्कार साथियों, cg job education में आप सभी साथियों का बहुत बहुत स्वागत है। साथियों, जैसा कि जान रहे हैं कि केवल बस्तर और सरगुजा संभाग में ही शिक्षकों की भर्ती का विज्ञापन आया हुआ है, लेकिन रायपुर, बिलासपुर और दुर्ग संभाग में शिक्षकों की इतनी कमी है कि अब जो है बच्चों के माता-पिता अर्थात पालक ही स्कूल को ताला बंद करके हड़ताल में आ गए। जी हाँ, शिक्षकों की भारी कमी है जिसके वजह से पालक भी बहुत ज़्यादा नाराज चल रहे हैं। मैं पूरे विस्तार से बात करूंगा। जो साथी नए हैं भाई, चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब करेंगे। चलिए सीधे वीडियो पर आते हैं। जैसा कि ये जो आपको पेपर कटिंग स्क्रीन पर दिख रहा है ना, ये आज ही की पेपर है। चूंकि ये कल की पेपर है उन्नीस सात की, लेकिन मैं आज ये वीडियो इसलिए बनाना मुझे पड़ रहा है, इसके पहले भी विगत कुछ दिनों पूर्व मैं एक वीडियो बनाया था जिसमें शिक्षा मंडल जितने भी छात्र छात्राएं हैं शिक्षा मंडल का घेराव किए थे शिक्षकों की कमी की वजह से। और ये जो आज का वीडियो है ना साथियों, उसमें जो माता पिता है बच्चों के, तो शिक्षक की मांग को लेकर बारना स्कूल में पालकों ने ताला लगा दिया है और सीधे तहसीलदार और बीओ ऑफिस का ही घेराव कर दिया है। क्यों कर दिया? क्योंकि शिक्षकों की भारी कमी है, बच्चों का इसका प्रभाव झेलना पड़ रहा है। बिना गुरु के ज्ञान बेहद मुश्किल है साथियों, और यही वजह है कि बहुत ज़्यादा मांग जो है विभिन्न जगहों पर किया जाता है। कुछ दिन पहले पेपर कटिंग आपको दिखा होगा जिसमें छत्तीसगढ़ में पूरे दो हज़ार जो स्कूल है एकल शिक्षक ही पाए गए हैं, जिसमें केवल एक ही शिक्षक है। आप यकीन नहीं करोगे, मैं बात कर रहा हूं जांजगीर जिले के, मैं बात कर रहा हूं जिसमें पचास विद्यालयों में शिक्षकों को इधर-उधर किया गया है। क्यों किया गया है? क्योंकि शिक्षकों की भारी कमी थी और उस कमी को दूर करने के लिए शिक्षकों को इधर-उधर भेजा गया है। शासन को इस पर विशेष ध्यान देने की जरूरत है। यदि माता-पिता पालक जो है विभाग के अधिकारियों के पास जाकर <clears throat> चक्का जाम कर रहे हैं, हड़ताल कर रहे हैं, अपनी मांग यदि उन तक रख रहे हैं तो उनको मंत्रियों तक अपनी इस समस्या को रखना होगा। शिक्षकों की भर्ती करनी होगी। बस्तर सरगुजा संभाग में ही नहीं बल्कि रायपुर, बिलासपुर और दुर्ग संभाग में भी भारी कमी जो है देखने को मिलता है। ये बात है धमतरी जिले के साथियों, जहां पर छह सौ पचास शिक्षक प्रधान पाठक बन गए हैं, सहायक शिक्षक पूरा कमी हो गए हैं, चालीस रिटायर हो गए हैं। आपको पूरा यहां पर डिटेल दिख रहा होगा। ऐसे एक केस नहीं है, कोटगांव प्राइमरी स्कूल में एक ही शिक्षक है।
केस नंबर दो है शिक्षक के लिए 25 तक दिया गया अल्टीमेटम। देखिए, वहां के जो ग्रामीणों द्वारा 25 तारीख तक का अल्टीमेटम दिया गया है कि 25 तक आप शिक्षक लाओ, अन्यथा बवाल हो जाएगा। बवाल से तात्पर्य ग्रामीण भी परेशान है, परेशान होना जायज भी है। शिक्षकों की भारी कमी है और इस कमी को शासन को समझना होगा। शासन को रायपुर, बिलासपुर और दुर्ग संभाग में भी शिक्षकों की भर्ती करनी होगी, क्योंकि वक्त बीत रहा है और बच्चों का जो पढ़ने की उम्र है ना साथियों, वो कभी भी दोबारा नहीं आता और इसको विशेष ध्यान रखना चाहिए। आप ये भी जान रहे हैं कि शिक्षा का स्तर बहुत नीचे होता जा रहा है, गिरता जा रहा है, क्योंकि शिक्षकों की कमी, संसाधनों की कमी बहुत बड़ी वजह बनती है। फिलहाल साथियों, ये तो मेरी व्यक्तिगत राय है, शिक्षकों की भर्ती होनी चाहिए। इसके संबंध में आप भी अपने राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें कि क्या सच में रायपुर, बिलासपुर और दुर्ग संभाग में शिक्षकों की भर्ती होनी चाहिए। यदि होनी चाहिए तो आप भी कमेंट कीजिए और इस वीडियो को उन मंत्रियों, अधिकारियों तक जरूर साझा करें, जरूर शेयर करें, ताकि उन तक भी हमारी ये आवाज़ पहुंच सके, हमारी ये मुहिम पहुंच सके। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।